आज की तीन बड़ी खबरें। नंबर एक, मणिपुर हिंसा को लेकर कांग्रेस नेता Rahul Gandhi लगातार मोदी सरकार पर निशाना साध रहे हैं। कुछ दिनों पहले उन्होंने मणिपुर का दौरा किया था। उन्होंने राज्य में पीड़ितों के लिए बनाए गए राहत शिविरों का दौरा किया और हिंसा से प्रभावित लोगों से मुलाकात की। आज गुरुवार को Rahul Gandhi ने कहा कि मणिपुर में फैली अशांति के मुद्दे को विपक्ष संसद में जोर शोर से उठाएगी। वहीं कांग्रेस सांसद ने कहा कि पीएम नरेंद्र मोदी को व्यक्तिगत तौर पर मणिपुर का दौरा करना चाहिए। कांग्रेस नेता ने आगे कहा कि पीएम मोदी को राज्य के लोगों की समस्याओं को सुननी चाहिए और शांति की अपील करनी चाहिए। नंबर दो, महाराष्ट्र में विधानसभा चुनाव को लेकर सियासी हलचल तेज हो चुकी है। इस साल के अंत में महाराष्ट्र में विधानसभा चुनाव होने वाले हैं। Congress, Rashtravadi Congress party, NCP, SP और शिवसेना, यूबीटी समेत अन्य दलों वाले महाविकास अघाड़ी गठबंधन में सीट बंटवारे पर चर्चा चल रही है। दो सौ अट्ठासी विधानसभा सीटों पर चुनाव होंगे। इससे पहले मंगलवार को तीन प्रमुख सहयोगियों, कांग्रेस, एनसीपीएसपी और शिवसेना, यूबीटी के शीर्ष नेताओं ने बैठक की और सीट बंटवारे के फॉर्मूले पर विचार विमर्श किया। नंबर तीन, कर्नाटक में रामनगर जिले का नाम बदलने पर सियासी घमासान मच गया है। कर्नाटक सरकार के उपमुख्यमंत्री डीके शिवकुमार ने रामनगर जिले, रामनगरा का नाम बदलकर बेंगलुरु दक्षिण रखने का प्रस्ताव सीएम सिद्धारमैया को सौंपा है। बीजेपी जेडीएस ने फैसले पर जताई आपत्ति। डिप्टी सीएम डीके शिवकुमार ने मंगलवार 9 जुलाई को कर्नाटक के रामनगर जिले का नाम बदलने का प्रस्ताव बेंगलुरु दक्षिण जिले के मुख्यमंत्री सिद्धारमैया को सौंपा। कांग्रेस नेता ने कहा कि नाम बदलने का उनका उद्देश्य बेंगलुरु की वैश्विक प्रतिष्ठा का इस्तेमाल करना है। सिद्धारमैया सरकार के इस फैसले पर भाजपा और जेडीएस ने आपत्ति जाहिर की है। हिंदू विरोधी है कांग्रेस। शहजाद पूनावाला। भाजपा नेता शहजाद पूनावाला ने कहा, वर्तमान की कांग्रेस पार्टी हिंदू से घृणा करती है और पार्टी की राम विरोधी मानसिकता चरम पर पहुंच गई है। Rahul Gandhi ने हाल ही में कहा था कि उन्होंने राम जन्मभूमि आंदोलन को हराया। अब डीके शिवकुमार को रामनगर का नाम भी पसंद नहीं है क्योंकि इसका नाम श्री राम के नाम पर रखा गया है। कांग्रेस कब तक हिंदुओं को गाली देती रहेगी? अपना राय नीचे comment बॉक्स में जरूर शेयर करें ताकि इससे भी अच्छा आपके लिए न्यूज़ बना सके।